नमस्कार स्टूडेंट्स, आज हम वापस से Sanskrit स्टार्ट करेंगे। आज हम Sanskrit में एट चैप्टर पढ़ेंगे जो गांधी जी से, गांधी जी के जीवन से रिलेटेड है। हाँ, इसमें गांधी जी के जीवन की एक घटना है कि वो जब स्वतंत्र आंदोलन कर रहे थे तब उसके पास एक सिद्ध पुरुष आए थे, उनकी और इनकी क्या बातचीत होती है वो वो कहा गया है। अब हम लेसन स्टार्ट करते हैं। चैप्टर एट, काषाणायाम को अपराध। काषाणा, काषाणाम मतलब ऑरेंज कपड़े, उसका, उसकी क्या गलती है ऐसे। आ, मतलब जैसे साधु ऑरेंज कपड़े पहनते हैं तो भगवा, हम गुजराती में उसको भगवा वस्त्र कहते हैं। तो इस चैप्टर का नाम ये है कि ऐसे कपड़ों की क्या गलती है, क्या अपराध है, इसके ऊपर से ये पूरा लेसन है जो गांधी जी के जीवन से जुड़ा है। तो हम डायरेक्ट लेसन स्टार्ट करते हैं। आप टेक्स्ट बुक ओपन करके रखना, जो मैं वर्ड मीनिंग आपको बता रही हूँ वो आपको पेंसिल से साथ में लिखना भी है। महात्मा गांधी महोदयः स्वातंत्र्यान्दोलनं प्रारंभतः, मतलब महात्मा गांधी ने, महोदय मतलब हम जिसको रिस्पेक्ट से बुलाते हैं, सर भाई ऐसे, तो Sanskrit में उसको महोदय कहते हैं। तो उन्होंने स्वतंत्रता का आंदोलन प्रारंभ की, प्रारंभत मतलब शुरुआत की थी। गांधी जी ने, महात्मा गांधी ने स्वतंत्रता का आंदोलन की शुरुआत की थी। अस्य आंदोलनस्य, यहाँ पे देखो अस्य आंदोलनस्य मतलब संधि है, अस्य प्लस आंदोलन। निखिलो अपि व्यवहार प्रारंभेषु दिवसेषु साबरमती आश्रमे एव प्राचलत, मतलब इस आंदोलन का पूरा व्यवहार, निखिलो अपि व्यवहार मतलब पूरा व्यवहार, प्रारंभेषु मतलब शुरुआत में, शुरुआत प्रारंभेषु दिवसेषु यानी कि शुरुआत के दिनों में, साबरमती आश्रम में एवं प्राचलत मतलब इस आंदोलन की शुरुआत यानी कि इस आंदोलन का पूरा व्यवहार शुरुआत के दिनों में साबरमती के आश्रम में चलता था, मतलब पूरा हैंडलिंग इस आश्रम से होता था उस आंदोलन का। एकस्मिन् दिवसे स्वामी सत्यदेवः आश्रमम् आगच्छत्। एक दिन स्वामी सत्यदेव इस आश्रम में आते हैं। सः देशस्य स्वतंत्रतार्थं कार्यरतस्य गांधी महोदयस्य कार्येण अतीव प्रभावितः प्रसन्न आसीत्। सः मतलब वो, देशस्य मतलब देश के, स्वतंत्रतार्थम मतलब स्वतंत्रता के अर्थ के लिए यानी कि स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए, कार्यरतस्य मतलब जो कार्य कर रहे थे, जो स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए जो आंदोलन चल रहा था, गांधी महोदयस्य कार्येण अतीव प्रभावित प्रसन्न। तो जो एक दिन स्वामी सत्यदेव आते हैं आश्रम में, जो गांधी जी के इस स्वतंत्रता आंदोलन के कार्यों से प्रभावित मतलब बहुत ही खुश थे और प्रसन्न, प्रभावित और खुश थे ऐसे कि उनको अच्छा लगता था कि गांधी जी स्वतंत्रता के आंदोलन के लिए इतना अच्छा कार्य कर रहे हैं। और फिर एक दिन वो स्वामी सत्यदेव आश्रम में आते हैं। सह गांधी महोदयाया कथदहम मतलब उन्होंने गांधी जी, गांधी महोदय को कहा, भवतः आश्रमे प्रवेशम निवासम च इच्छामि। भवतः मतलब आपका, आपके पहले भी मैंने बताया, भवत मतलब यू, यू, यू मतलब आपके आश्रम में। वो फिर गांधी जी को वो कहते हैं कि आपके, मैं आपके आश्रम में प्रवेश करके निवासम च इच्छामि, रहना चाहता हूँ। देशस्य स्वतंत्रतायै कार्यं कर्तुं ममापि महती इच्छा वर्तते। मतलब देशस्य मतलब देश के, स्वतंत्रतायै मतलब स्वतंत्रता के, कार्य मतलब कार्य कर्तुं मतलब कार्य करने के लिए, ममापि मतलब मेरी, महती इच्छा मतलब बहुत ही इच्छा, वर्तते मतलब है। इस पैराग्राफ का पूरा मैं ट्रांसलेशन हिंदी में वापस से कहती हूँ कि महात्मा गांधी ने स्वतंत्रता आंदोलन की शुरुआत की थी। शुरुआत के दिनों में आंदोलन का पूरा व्यवहार साबरमती आश्रम से चल रहा था। एक दिन स्वामी सत्यदेव आश्रम में आते थे और वो देश के हित के लिए, देश के भलाई के लिए जो गांधी जी ये कार्य कर रहे थे स्वतंत्रता आंदोलन का, उससे वो बहुत ही प्रभावित थे। एक दिन उन्होंने गांधी जी को कहा कि मैं आपके आश्रम में प्रवेश करके रहना चाहता हूँ, मेरी भी देश के इस स्वतंत्रता आंदोलन के लिए, यानी कि देश की स्वतंत्रता के लिए मैं भी, मेरी भी काम करने की इच्छा है। यानी कि आप जैसे स्वतंत्र देश को स्वतंत्रता स्वतंत्रता दिलाने के लिए कार्य करते हैं, वही मेरी भी ऐसी इच्छा है कि मैं भी इस कार्य में आपके साथ रहूँ। तो ऐसा स्वामी सत्यदेव गांधी जी को कहते हैं। आपको फर्स्ट में ही पेज में आपको मैंने फ़ोटो दिखाया है जो स्वामी सत्यदेव है और गांधी जी के साथ उन दोनों की बातचीत चल रही है कि वो भी इस आंदोलन में जुड़कर आश्रम में रहकर गांधी जी को सपोर्ट करना चाहते थे, इसके लिए वो आश्रम में आए थे। अब आगे, सत्यदेवस्य प्रस्तावं गांधी महोदय स्वीकृतवान्। मतलब सत्यदेव के प्रस्ताव को गांधी जी ने स्वीकार कर लिया। स्वीकृतवान मतलब स्वीकार कर लिया। गांधी महोदय अकथयत, अकथयत मतलब कहते हैं, गांधी जी उनको कहते हैं, साधु स्वागत मात्र भवतः मतलब आपका स्वागत है कि आप हमारे साथ रहकर इस आंदोलन में भाग ले सकते हैं। आश्रमो अहम भवत एव किंतु आश्रम प्रवेशात् पूर्व भवता काषाय वस्त्र त्यागम करणीय। क्या कहते हैं कि आश्रम में आ जाइए, लेकिन आश्रम प्रवेशात मतलब आश्रम में प्रवेश करने से पूर्व मतलब पहले, भवता मतलब आपके, काषाण्य वस्त्रम त्याग करने मतलब आपने जो ये ऑरेंज कलर के साधु के कपड़े कैसे होते हैं, ऑरेंज भगवे वस्त्र, हाँ हम साधु की पहचान कैसे करते हैं उनके कपड़ों के ऊपर से। तो गांधी जी ने क्या कहा कि आपका स्वागत है, आप आश्रम में आपका प्रवेश है, लेकिन उससे पहले आपको ये इन कपड़ों का त्याग करना पड़ेगा। हम्म? आपने जो ये ऑरेंज भगवे कपड़े पहने हैं उनका त्याग, इन वस्त्रों का त्याग करना पड़ेगा। गांधी महोदयस्य आदेशं श्रुत्वा आश्चर्यान्वित स्वामी सत्यदेव मनसी अकुप्यत। मतलब गांधी जी की ये आदेश सुनकर, बात सुनकर, सुत आदेश श्रुत्वा मतलब ये आदेश सुनकर आश्चर्यान्वित मतलब आश्चर्यचकित होकर स्वामी सत्यदेव मनसी अकुप्यत मतलब मन में गुस्सा करते हैं। किंतु सह गांधी महोदयस्य पुरतः निज रोषम ना प्रकट्यत, लेकिन फिर गांधी जी के सामने अपना गुस्सा प्रकट नहीं करते हैं। सो अकथयत कथम काषाणयम वस्त्रम त्यागः, मतलब इस ऑरेंज मतलब भगवे कपड़ों का त्याग मुझे क्यों करना है। काषाणाय वस्त्रम को अपराध मतलब इस कपड़ों का क्या क्या गुनाह है, क्या अपराध है। अहम संन्यासी जनः मतलब मैं संन्यासी हूँ, मैं साधु हूँ। संन्यासिनः काषायण काषाय वस्त्राणि परिधान्यति, और जो साधु है, जो संन्यासी है, उसको ऐसे भगवे कपड़े ही धारण करने पड़ते हैं। अहम काषाय वस्त्राणाम त्यागम कर्तुम कथम प्रवृत्तो भवामि, मतलब मैं अहम काषाय वस्त्राणाम त्यागम त्याग करी करके मैं कैसे प्रवृत्ति कर सकता हूँ? मतलब मैं इन वस्त्रों का त्याग नहीं कर सकता। इसका वापस से मैं पूरा हिंदी में कहती हूँ, ट्रांसलेशन इस पैराग्राफ का करती हूँ कि सत्यदेव का प्रस्ताव सुनकर गांधी महोदय ने उनको स्वीकृति दे दी, लेकिन गांधी जी ने उनको कहा कि आपका स्वागत है, लेकिन आश्रम में प्रवेश करने से पहले आपको अपने ये भगवे वस्त्रों का यानी कि केसरी कपड़ों का त्याग करना पड़ेगा। गांधी जी का आदेश सुनकर आश्चर्य में होकर स्वामी सत्यदेव अपने मन में उन पर गुस्सा करते हैं, लेकिन गांधी जी के सामने वो गुस्सा प्रकट नहीं करते हैं। लेकिन फिर भी वो कहते हैं कि मैं इस वस्त्रों का त्याग क्यों करूं, इन वस्त्रों का क्या अपराध है, मैं तो सन्यासी हूँ और सन्यासी हमेशा ये भगवे वस्त्र ही पहनते हैं और मैं इस वस्त्रों का त्याग करके कैसे कार्य कर सकता हूँ। हाँ, मुझे तो यही वस्त्र को पहनना है, इसी वस्त्रों के साथ मुझे काम करना है। सन्यासी इन वस्त्रों का त्याग नहीं कर सकता। स्वामी सत्यदेवस्य वचनं श्रुत्वा शान्तस्वरेण गांधी महोदय कथयत्, भवता यदुक्तं तत्य तत्सत्यमस्ति, किन्तु भवान् संन्यासस्य त्यागं करोति इति न ममाशयः, केवलं काषाय वस्त्राणां त्यागं कर्तुं वदामि। मतलब स्वामी सत्यदेव का वचन सुनकर, श्रुत्वा यानी कि सुनकर, शांत स्वरेण मतलब शांत स्वर में गांधी महोदय अकथयत मतलब गांधी जी कहते, भवता मतलब आप, यदुक्तम तत्सत्यमस्ति मतलब आप जो कहते हैं हो वो सही है, किंतु मतलब लेकिन भवान संन्यासस्य त्यागम करोति इति न मम आशय मतलब मेरा आशय ऐसा नहीं है कि आप संन्यास का त्याग करो, मतलब आप सन्यासी न रहो। केवलम कासाय वस्त्राणाम त्यागम कर्तुम, मैं तो सिर्फ इन वस्त्रों का त्याग करने को कहता हूँ। हम्म? स्वामी सत वापस से पूरा करती हूँ कि स्वामी सत्यदेव का वचन सुनकर गांधी जी कहते हैं कि आप जो कहते वो सही है, इन वस्त्रों का कुछ अपराध नहीं, लेकिन मेरा आशय ऐसा नहीं है कि आप सन्यासी ना रहो, संन्यास का त्याग करो, मैं तो सिर्फ आपको केवल इन कपड़ों का त्याग करने के लिए कहता हूँ। गांधी महोदयस्य कथन तात्पर्य मजानाम सत्यदेव विचार मुद्रायां स्थित मौन चावलंबित। मतलब गांधी जी का वचन सुनकर, कथन मतलब बात सुनकर, उनका तात्पर्य जानकर सत्यदेव विचार मुद्रायाम मतलब सोच में पड़ जाते हैं और मौन चावनबलितम मतलब सोचने की मुद्रा में ऐसे मौन रहते हैं, मतलब कुछ सोचने लगते हैं। तो स्टूडेंट्स, इस लेसन का एक पार्ट यहाँ पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट पार्ट हम नेक्स्ट वीडियो में कर, करेंगे। हाँ, आशा रखती हूँ ये आपको ये लेसन बहुत ही अच्छा लगा होगा। आगे का जो पैराग्राफ है वो आप पढ़ोगे तो भी आपको मज़ा आएगा और अच्छा भी लगेगा। हाँ, तो अच्छे से पढ़ना। आप जब पढ़ रहे हो तब प्रोनाउंसिएशन जैसे मैं करती हूँ वैसे अच्छे से करना। वापस से बोलती हूँ, वर्ड मीनिंग आप लिख लेना। हम्म, तो ये वीडियो यहाँ पे अभी हम कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट पार्ट करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अस्तु।